इस वीडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते ये होम्योपैथे कुप्चार विशिष्ट मूत्र संबंदी लक्षणों को संबोधित करने के लिए डिजाइन किया गया है, जैसे कि पेशाप के आवरिती में वृद्धी, जिज़क, कमजोर मूत्र प्रवा, पेशाप के अंत में बूंद-बूंद टपकना, डिसुरिया, य उन्दे विशेश रूप से मूत्र मार के प्रोस्टेटिक हिस्से की जिल्ली को लक्षित करती है, जिससे प्रोस्टेट वृद्धी और सूजन से जुड़े लक्षणों को संबोधित करने में मदद मिलती है। 3. प्रोस्टेट संबंधी परिशानियों से राहत दिलाने में मदद करता है। ये बूंदे प्रोस्टेट संबंधी विभिन समस्याओं से राहत प्रदान करने के लिए बनाए गई हैं, जिनमें पेशाप की बढ़ती आवरिती, कमजोर मूत्र धारा, पेशाप के अंत में बूंद-बूंद तपकना और डिसुरिया यानि की दर्दनाक पेशाप शामिल हैं। 4. मूत्र के आसान मार्ग में मदद करता है, प्रोस्टेट ग्रंथी और मूत्र मार्ग को लक्षित करके LD-16 प्रोस्टेट ड्रॉप्स का उद्देश्य मूत्र के प्रवाह में सुधार करना है। इसके परिनामस्वरूप मूत्र का मार्ग आसान और सहज हो सकता है, जिससे जिजखक और कमजोर मूत्र प्रवाह जैसी कठिनाईयों को कम किया जा सकता है। 5. सबल सेरोलाटा 2X ये घटक प्रोस्टेट ग्रंथी पर कारे करता है और आमतार पर प्रोस्टेट से संबंधित लक्षनों जैसे कि बार-बार पेशाब आना, कमजोर मूत्र प्रवाह और पेशाब शुरू करने में कठिनाई के उप्चार में उप्योग किया जाता है। 7. कलेमाटिस एरेक्टा 3X कलेमाटिस एरेक्टा का उप्योग प्रोस्टेटिक समस्याओं से जुड़े मूत्र संबंधी लक्षनों को संबोधित करने के लिए किया जाता है, जिसमें पेशाब के अंत में टपकना और कमजोर मूत्र प्रवाह शामिल है। 8. पलसेटिला निगरिकंस 3X इस घटक का उप्योग अक्सर मूत्र संबंधी विकारों के लिए किया जाता है, जिसमें बार-बार पेशाब आना और मूत्राशय के अधूरे खाली होने की अनुभूती शामिल है। 9. कोनियम मैकुलेटम 5X कोनियम मैकुलेटम प्रोस्टेट ग्रंथी पर इसके प्रभाव के लिए जाना जाता है, और आमतोर पर पेशाब के अंत में जिजखक, कमजोर मूत्र प्रवाह और तपकाव जैसे लक्षनों को संबोधित करने में उप्योग किया जाता है। 10. चिमाफिला उमबिल्टा 3X चिमाफिला उमबिल्टा ता मूत्र प्रणाली पर अपने प्रभाव के लिए जाना जाता है, और बार बार पेशाब आना पेशाब के दौरान जलन और मूत्र प्रतिधारन जैसे लक्षनों को कम करने में मदद कर सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को जरूर लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को और नोटिफिकेशन पर सेट करें